असलाम अलेकुम एवरिवन मैं हूं मुहम्मद तलह और आप लोग देख रहे हैं तला स्वेस अकैडनी आज हम लोग कवर करने वाले हैं सेकेंडेर के नुमेरिकल्स को और सेकेंडेर के नुमेरिकल्स में आज हम लोग स्टार्ट करेंगे हमारा चप्टिर नवर 15 और आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं नुमेरिकल्स फॉम 15.1 तो 15.5 15.1 एक गेल्वानो मीटर है जिसकी रिस्टेंस गेवन है ठीक है रिस्टेंस ऑफ गेल्वानो मीटर 50 ohms एंड टिफलेक्ट फॉल स्केल और व फॉलिस्केल डिफेलेक्शन डेता है जब उसमें से करंट पास होता है तैन मिली इंपेर्स ठीक अब अब ये फुल स्केल दिफ deflection current हमेशा काफी कम होता है तो वह आम तर्व मिली एंपेर्स के अंदर होता है सो इसकेस के अंदर आइडेंटिफाइ करना असान है कि यह फुलिस्किल deflection current है अजय के अच्छाइब करना है तो यह बात तो confirm है कि किसी भी गल्वानो मीटर को अगर एक गल्वानो मीटर है और मैं चाहता हूं कि मैं उस गल्वानो मीटर को कनवर्ट कर दूँ एक मीटर में तो हम क्या करते हैं कि उस गल्वानो मीटर के parallel ठीक एक resistance जोड़ देते हैं और यह जो resistance होती है यह होती है एक shunt resistance ठीक है ना एक shunt resistance होती है जिसकी value बहुत small होती है और हम उसको आम तौर पर show करते है RS से ठीक है तो actually यह बत तो हमें पता है कि parallel जोड़ना है shunt resistance को लेकिन उसकी value पता होनी चाहिए सबसे पहले rg हमें given था resistance of galvanometer rg 50 ohms ठीक है और जो current है वो है 10 milli amperes full scale reflection current जिसे हम आई जी से show करते है 10 milli amperes है milli amperes से जाने के लिए ampere में divide by 1000 क्योंकि milli show करता है 1000 की value को 1000 से divide कराएंगे अपने आप जो answer आजाएगा हमारे पास वो आजएगा 0.01 और जिस आई range में convert करना है वो i की range है 10 ampere सो मैंने आपको बताया था हमें value पता करनी है rs की तो formula है shunt resistance के लिए ig rg divided by i minus ig सो इसी तरीके से arrange करेंगे तो यह बन जाएगा ig की value 0.01 into rg की value यहने के resistance हम 12.0 meter 50 जो range है वो ic show होती है वो है 10 ampere minus 0.01 सो solve करने के बाद हमारा answer आएगा shunt resistance 0.05 ohms यानि के अगर मैं चाता हूँ के एक galvanometer है उसको मैं convert कर दूँ एक m meter में जिसकी range कितनी हो जिसकी range हो 10 ampere सो मुझे एक shunt resistance वहाँ पर जोडनी पड़ेगी और वो shunt resistance लगानी पड़ेगी parallel और उस shunt resistance की value अगर मैं चाह रहा हूँ कि यह सारी condition है यह सारा data है तो shunt resistance की value भी उतनी होनी चाहिए जितनी के हम लोगोंने fine करी है यहने के 0.05 ohms 15.2 same question है तो उसको आप practice के तौर पर कर सकते हो बिल्कुल 15.1 की तरह ही है so मैं आपको 15.3 solve कर वाता हूँ 15.3 में एक coil है कलवनो मीटर का जिसकी resistance है 50 ohms current है 500 micro ampere उने बताया था उसको बैचानना असान है fulliscal deflection current milli ampere का micro ampere के अंदर होता है produces fulliscal deflection in it show by a diagram अच्छा diagram भी बनानी है how it can be converted into an m meter m meter में कैसे convert हो सकता है एक ऐसा m meter जिसकी range हो 5 ampere और shunt resistance calculate करने पड़ेगी जार सी बात है m meter में convert करने के लिए और second part एक volt meter जिसकी range हो 300 volt तो compute करने पड़ेगी series resistance क्योंके volt meter में convert करने के लिए series में एक resistance zone नहीं पड़ती है RG की value 50 ohm resistance of galvanometer fulliscal deflection current है 500 micro ampere micro means 10 raise to the power of minus 6 so solfer की answer आजेगा 5 x-4 ampere m meter की range हो है 5 ampere volt meter की range हो है 300 volt A part में हमें RS find करना है value of shunt resistance और second part में value of series resistance जिसे हम show करते है Rx से सबसे पहले shunt resistance कल्कुलेट कर लेते हैं वही फार्मूला है RS बराबर है IG RG I minus IG तो IG की value होगी 5 x-4 into 50 और range जो थी हमारी वो थी 5 ampere 5-5 x-4 so answer आजेगा 0.005 ohm यह है value of shunt resistance so show by diagram diagram से show करना तर देखो मैं बताता हूँ एक galvanometer है और हमें क्या करना है हमें उसके साथ एक shunt resistance जोड़नी है और क्या होनी चाहिए हो shunt resistance की value shunt resistance की value तो हम find कर चुके है 0.05 सरफ हमें उसको कैसे लगाना पड़ेगा galvanometer के साथ parallel और जो shunt resistance की value है यह already हम लोगोंने पता करी है क्या value है वह है 0.05 ohms second part volt meter में convert करना है और volt meter में convert chronically series resistance का formula rx is equal to iv upon ig minus rg voltage जिसमें convert करना है 300 ig की value 5.4 minus rg करना पड़ेगा rg यह नहीं के resistance of galvanometer so answer आजएगा 599950 ohms ठीक है इस series resistance बहुत बड़ी लगानी पड़ती है in order to convert a galvanometer into volt meter so यह रहा हमारे पास galvanometer क्योंके diagram से show करना है तो हमें क्या करना है कि इस galvanometer के साथ एक resistance लगानी है in series जिसकी value क्या होनी चाहिए जिसकी value होनी चाहिए rx और rx जो अभी भी हम लोग calculate कर चुके एक बहुत बड़ी value है उसकी क्योंके हमें range भी जादा थी 300 volt में convert करना था तो वह जाएगे 599950 ohms 15.4 एक galvanometer है जिसकी resistance है 2.5 ohms ठीक है यह वो galvanometer जिसकी resistance गिवन है 2.5 ohms वो full scale deflection शो करता है और वो current है 0.05 ampere ठीक है already convert किया वो ampere के अंदर it is desired to convert this galvanometer into an m meter हम चाहते हैं कि हम इस galvanometer को m meter में convert कर दें और वो m meter जिसकी range वो 25 ampere जो अब problem यह है कि हमारे पास shunt resistance जो अवेलेबल है वो सरफ एक ही है 0.003 ohms so ऐसा करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा हमें इस galvanometer के साथ एक series में resistance आगानी पड़ेगी है R ठीक है तो वो series resistance की value बदा करनी है और figure आपको given है तो देख हमने क्या करा कि galvanometer तो यह ही है galvanometer की value हमें given है full scale deflection current भी given है तो RS अभी हमें हमारे पास सरफ एक ही है यानिके छोटी resistance वो सरफ एक है और उसकी value है 0.03 ohms ठीक है तो हमने क्या सोचा हमने सोचा क्योंने galvanometer के साथ series में resistance लगा दें ठीक है क्योंकि बड़ी resistance हमारे पास available है तो अवेलेबल नहीं है वो current resistance यानिके small resistance नहीं है तो हमने एक series में resistance लगानी है र कितनी होनी चाहिए उसकी value rg given है 2.5 ohm, ig given है 0.05 ampere, current given है 25 ampere और RS की value 0.03 तो series resistance जो आर लगानी है वो पता करनी पड़ीगी तो क्या करेंगे देख़ए एक बात है क्योंकि r और galvanometer आपको नजर आ रहे है इन series तो series में जो formula होता है resistance का वो होता है सीधा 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 करना होता है तो r plus r g लिख सकते हैं r dash, r dash होगी इनकी equivalent resistance इन दोनों की r की और r g की और होगा v s के according to ohms law v is equal to r so v dash के लिए आ जाएगा i g r dash देख़ो current तो उतना ही पास हो रहा है जो full scale deflection current है वो तो current पास हो रहा है है i minus i g total current है for example यहां से total current आ रहा है i लेकिन galvanometer के पास कितना current जा रहा है galvanometer के पास current जा रहा है i g के बराबर तो जो बचेगा वो यहीं जाएगा resistance के पास यानि कि i s के पास तो i s हमेशा बराबर होगा i minus i g ठीक है तो अगले step पे हमने यही put करना है i s की जगापे i minus i g तो जहां पे लिखावाद था हमने i s वहाँ पे आ जाएगा i minus i g और r dash की value बराबर आ सकती है यह i g इस तरफ जाके हो जाएगा divide तो मारे पास answer आ जाएगा अंसर आ जाएगा i की value 25 minus 0.05 into 0.03 चुकर rs की value है divided by ig की value 0.05 तो यह answer आ जाएगा 14.97 ohms अब अल्डेडी हम लोग पढ़ चुके हैं यहाँ पे कि जो r dash हो किसके बराबर था r plus rg के तो r plus rg बराबर है 14.97 ठीक है जी तो क्या करते हैं जो value है rg की उस तरफ जाके हो जाएग माइनस और आंसर आजेगा rs का 12.47 ohms अगर इतनी हम resistance लगा दें ठीक है हम series के अंदर अगर इतनी resistance लगा दें rs गलती से लिखावा है अगर हम इतनी resistance series में लगा दें जिसका हमने rc शो किया था तो हम इसी galvanomido convert कर सकते हैं 25 ampere की range में और इस shunt resistance को इस्तामाल करते होए जो 15.1 की तरह एक m meter है full scale deflection current है उसका 5 ampere और उसकी जो total resistance है has a total resistance must be connected to measure 25 ampere full scale ठीक है हमें क्या करना है data में clear हो जाएगा हमारे पास m meter का current given है 5 ampere और उसकी resistance है 0.5 ohms ठीक है या आप हम स्प्रेंट हुआ वा बाबर आजेगा 0.5 ohms और जो range हमें करनी है वो है 5 ampere so rs convert करना पड़ेगा हमें इसको m meter के अंदर तो एक shunt direction लगाने पड़ेगी parallel so rs की value निकालेंगे जितनी value है i a यानिके actually पहरे से m meter full scale deflection जो दे रहा है वो दे रहा है 5 ampere पे और हमें सिर्फ इसकी range बढ़ानी है तो ig की जगह i a लिख दिया और rg की जगह r a लिख दिया क 5 into 0.5 divided by 25 minus 5 यह जगह 0.125 ohms यानि कि इतनी अगर additional resistance लगा दी जाए तो यही m meter range 5 ampere से 25 ampere बढ़ा लेगा ओके that's it यही वो numericals थे जो आज solve करने थे I hope समझ में आये होंगे easy है बट अगर कोई भी confusion है तो you can ask in the comment section मैं इंशालला reply करूंगा इस video के लिए इतना ही है अगर lecture मिलेंगे लापिस कर दो